बड़ी खबर का रुख करते हैं। Lucknow के पास Kakori में ATS का सर्च ऑपरेशन। Kakori में ATS ने एक मकान को घेरा, दो आतंकवादी पकड़े गए हैं। तो ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, Lucknow के पास Kakori में ATS का सर्च ऑपरेशन और ये तस्वीरें भी हम आपको दिखा रहे हैं जहां सर्च ऑपरेशन किया गया। Kakori में ATS ने ये मकान जिसे घेरा है और उसके बाद दो आतंकवादियों को पकड़ा है। अब ये आतंकवादी यहाँ कब से रह रहे थे, क्या इनकी प्लानिंग थी, कहाँ से आए हैं, ये तमाम जानकारी जुटाई जा रही है। लेकिन फिलहाल जो बड़ी खबर है वो Lucknow के पास Kakori में ATS का सर्च ऑपरेशन और इस ऑपरेशन के दौरान एक मकान को घेरा गया। लीड कहाँ से मिली, किस तरह ये जानकारी मिली, कैसे ये लगातार ऑपरेशन को पहले अंजाम दिया गया, रैकी की गई, क्या कुछ जानकारी फिलहाल इसके बारे में भी हम आपको बताएंगे। लेकिन ये जो बड़ी खबर है वो ये कि Lucknow के पास Kakori में ATS का सर्च ऑपरेशन और इस ऑपरेशन के दौरान ATS ने एक मकान को घेरा और दो आतंकवादी यहां से पकड़े गए हैं। कितने हथियार इनके पास हैं, क्या कुछ इनके पास हथियार हैं, क्या बम भी इनके पास हैं, ये सब चीजें अब फिलहाल देखी जा रही हैं, जानकारी जुटाई जा रही है। लेकिन ये तस्वीर First India News पर सुपर एक्सक्लूसिव ये तस्वीर जहां Lucknow के पास Kakori में ATS का सर्च ऑपरेशन, उस ऑपरेशन के दौरान एक मकान को घेरा गया और इस मकान से दो आतंकवादियों को पकड़ा गया है। दो आतंकवादी यहां पर रह रहे थे, लेकिन ये मकान किसका है, किसके नाम पर है, क्या यहाँ पर ये किराए पर रह रहे थे, क्या मकान मालिक भी यहाँ पर थे, तमाम जानकारी इसके बारे में देखी जा रही है, जुटाई जा रही है। लेकिन फिलहाल जो ATS है वो वहाँ पहुँच चुकी है और ATS जो है अब दो आतंकवादियों को पकड़ चुकी है, क्योंकि एंटी टेररिज्म ये स्क्वाड जो है वो पहुंचा है Lucknow और यहाँ पर इन्होंने ये कार्रवाई की है, दो आतंकवादियों को पकड़ा है। आतंकवादी जो इस मकान में Lucknow में Kakori नामक जगह पर ये रह रहे थे और वहां से दो आतंकवादियों को पकड़ा गया है। ये दो आतंकवादी, लेकिन जब ये Lucknow में रह रहे हैं, कितने समय से ये रह रहे हैं Kakori में और किससे इनके लिंक हैं, यहाँ पर किससे लिंक हैं, भारत में किससे इनके लिंक रहे थे, किस तरह से ये यहाँ पे काम कर क्या करने वाले थे, क्या कोई बड़ी घटना को अंजाम देने वाले थे, क्या इनके पास हथियार थे, क्या इनके पास बम थे, तमाम जानकारी जो है वो जुटाई जा रही है। लेकिन ये एक बड़ी खबर है और एक बड़ी सफलता भी कह सकते हैं। दो आतंकवादियों को Lucknow से पकड़ा है। Lucknow के पास Kakori नामक जगह है जहां से ATS का सर्च ऑपरेशन के दौरान मकान को घेरा और इस मकान से दो आतंकवादियों को पकड़ा है। और ये तस्वीर हम आपको जो दिखा रहे हैं वो Kakori की, जहां पर जिस मकान को घेरा गया है वहां पर ATS पहुंची, पुलिस यहां पर पहुंची, यानी एंटी टेररिज्म स्क्वाड यहां पर पहुंचा और उसने यहां पे इस कार्रवाई को अंजाम दिया, यानी दो आतंकवादियों को पकड़ा। क्योंकि रैकी पहले से की गई होगी, इसकी लीड यहां से मिली होगी, दो आतंकवादी जो यहां रह रहे होंगे पहले से इसकी जानकारी होगी और उसके बाद जब रैकी की गई, पता किया गया, फिर उसके बाद इस मकान को घेरा गया और उसके बाद आतंकवादियों को पकड़ा गया है। क्योंकि ये दो आतंकवादी हैं, क्या इनके भी कोई साथी यहाँ पर थे या कहीं और जगह पर हैं, इस सब की पूछताछ की जाएगी। लेकिन फिलहाल जो बड़ी खबर है वो है दो आतंकवादियों को पकड़ा जाना। Lucknow के Kakori से ATS ने दो आतंकवादियों को पकड़ा है। एक मकान में ये रह रहे थे, खाली मकान है या कोई लैंडलॉर्ड यहाँ पे रहता था, क्या उसको कोई जानकारी थी अगर वो रहता था, क्या कुछ था, ये पूरी तफ्तीश की जा रही है। लेकिन फिलहाल जो ये तस्वीरें हैं वो ये बयां कर रही हैं कि ATS ने एक बड़ी कार्रवाई को अंजाम दिया है और वो इसलिए क्योंकि दो आतंकवादियों को पकड़ा है। अब ये आतंकवादी क्या भारत के पाकिस्तान से आए, कहाँ से आए हैं या फिर यहीं से इन्होंने ट्रेनिंग लेना शुरू किया है, तमाम जानकारी जो है वो जुटाई जा रही है। क्या सिर्फ हथियार ही इनके पास है, लैपटॉप है, क्या कुछ, किस तरह से ये आगे बढ़ते थे, किस तरह से ये काम करते थे, जो इनको कमांड मिलती होगी वो कमांड कहाँ से मिलती होगी, ये तमाम जानकारी, तमाम साक्ष्य जो है वो जुटाए जा रहे हैं। लेकिन ये जो बड़ी खबर हो जाती है वो इसलिए क्योंकि Lucknow के पास के स्थान पे Kakori में ये रह रहे थे, तो हो सकता है कि यहाँ आसपास किसी घटना को अंजाम देने वाले हों या यहाँ रह के और भी आतंकवादियों से कनेक्ट होने वाले हों। बहुत सारी चीज़ें जिनको अब साक्ष्य जुटाए जा रहे हैं, पूछताछ होगी। और हमारे साथ Lucknow से एहतिशाम जुड़ गए हैं। एहतिशाम, क्या कुछ जानकारी है फिलहाल?
देखिए, Kakori के एक मकान को घेरा गया है और बहुत ही उम्मीद जताई जा रही है कि इसमें दो आतंकवादी होंगे। देखिए, अभी कार्रवाई चल रही है और ATS अपना सर्च ऑपरेशन चल रहा है। आला अधिकारी मौके पर मौजूद है, लेकिन अभी उच्च स्तर के अधिकारी इस पूरे मामले पे कुछ भी कहने से घबरा रहे हैं। जी।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया एहतिशाम पूरी जानकारी के लिए।